नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? I hope आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही प्रसिद्ध मिठाई पेड़ा। ये हर किसी को पसंद होता है और टेस्ट तो आप सब इसका जानते ही हैं कि कितने ये स्वादिष्ट होते हैं। और मैंने इनको घर पे बनाया है बहुत कम सामान के साथ, क्योंकि ये रेसिपी बनाई है। तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, ये आप सबको हंड्रेड परसेंट पसंद आने वाली है। और मैं आपको अभी एक पेड़ा तोड़ के दिखाती हूँ कितना बढ़िया ये बना हुआ है। ये देखिए, बिल्कुल ये चूई नहीं बना है, मेल्ट इन माउथ है। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। और हाँ, अगर आपको रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, अपने फैमिली और फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि हर कोई इस वीडियो का लाभ उठा सके। तो आइए फिर रेसिपी शुरू करते हैं। पेड़ा बनाने के लिए सबसे पहले मैंने ये भारी तले की बड़ी कढ़ाई ले ली है और इसमें अब डाल दिया है आधा लीटर फुल फैट दूध। ये फुल फैट दूध है और मलाई के समेत मैंने इसको ले लिया है। और अब इस दूध को हम पकाएंगे कम से कम सात से आठ मिनट। बहुत जल्दी गाढ़ा हो जाएगा। इस तरह के बड़े जो बर्तन होते हैं उनमें दूध बहुत ही जल्दी गाढ़ा होके खोया बनना शुरू हो जाता है। तब इसको आप गैस का फ्लेम तेज़ रख के लगातार चलाते हुए पकाएं। चलाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो दूध नीचे चिपकने लग जाता है। पाँच छः मिनट के बाद देखिए दूध गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अब इसके अंदर हम डालेंगे एक कटोरी मिल्क पाउडर। आप किसी भी कप या कटोरी से नाप सकते हैं। ये डेढ़ सौ ग्राम मिल्क पाउडर है। और अब थोड़ा थोड़ा करके हम दूध के अंदर इसको मिक्स करेंगे। मिल्क पाउडर आप कोई भी ब्रांड का ले सकते हैं, ये आसानी से किसी भी ग्रोसरी शॉप पे मिल जाता है। मैंने ये एवरीडे का लिया है और थोड़ा थोड़ा करके मैं इसके अंदर डाल रही हूँ ताकि कोई भी इसमें लम्स ना बने और अच्छे से ये दूध के अंदर घुल जाए। और अब इसे पकाएंगे जब तक ये अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए, खोए के रूप में ना आ जाए। मिल्क पाउडर डालने के बाद दूध बहुत ही जल्दी गाढ़ा होना शुरू हो जाता है। तो इस टाइम पे बहुत आपको केयरफुल रहना है, लगातार इसको चलाना है। तले में नीचे तक आपको चमचा डाल के इसको चलाना है।
दो हरी इलायची भी मैंने इसमें तोड़ के डाल दी हैं। आप सभी को पता है कितना अच्छा फ्लेवर आता है इलायची का। लेकिन अगर आप कोई और भी फ्लेवर चाहें तो डाल सकते हैं। और ये दो चम्मच मैंने चीनी ले ली है क्योंकि मिल्क पाउडर में पहले ही बहुत ज़्यादा मीठा होता है तो आप चीनी थोड़ा सा संभल के डालिए, टेस्ट करके डाल सकते हैं आप। मैंने सिर्फ दो चम्मच ली हैं। और अभी देखिए कितना गाढ़ा हो गया दूध। अब ये बहुत जल्दी जल्दी गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। और मैं नीचे तक देखिए तली तक इसको चला रही हूँ ताकि ये नीचे से बिल्कुल भी चिपके नहीं। दूध देखिए कितना ज़्यादा गाढ़ा हो गया है और इस टाइम ना दूध बहुत ही तेज़ी से ऊपर की तरफ उछलने लग जाता है, तो आपको बहुत ज़्यादा केयरफुल रहना है। आप चाहें तो हाथ पे कोई कपड़ा डाल लें या फिर अगर आपके पास किचन ग्लव्स है तो वो भी आप डाल सकते हैं। साइड साइड में जो मलाई लगती जा रही है उसको भी मैंने साथ के साथ देखिए कुरच के दूध में मिक्स कर लिया है। इतना मज़ा आता है ना इस तरह की मिठाइयाँ बनाने में, अच्छा भी लगता है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती हैं। छोटी छोटी बातें हैं जो आपको ध्यान में रखनी है तो आपकी बहुत ही अच्छी टेस्टी वाली मिठाई घर पे बनके तैयार हो जाती हैं। दूध बहुत तेज़ी से उछल रहा है तो मैं अपने हाथ को कवर कर लेती हूँ। इस तरह से आप कोई भी किचन टावल या फिर ग्लव्स हाथ पे ज़रूर लगा लें। दूध में से देखिए मावा निकलना शुरू हो गया है। बहुत अच्छी खुशबू भी आ रही है इसमें से। अब हम इसे पकाएंगे इसमें अच्छा सा गोल्डन कलर आने तक, क्योंकि पेड़ा थोड़ा सा जब गोल्डन कलर में होता है तो वो देखने में भी अच्छा लगता है और खाने में भी अच्छा लगता है। साइड साइड में जो कढ़ाई पे मलाई लग जाती है उसे भी हमें साथ के साथ कुरच के दूध में के अंदर मिक्स कर लेना है। अब इसके अंदर थोड़ा सा इलायची पाउडर हम और डालेंगे क्योंकि मुझे थोड़ा स्ट्रॉन्ग फ्लेवर इसमें इलायची पाउडर का पसंद है। अगर आप वाइट पेड़ा बनाना चाहते हैं तो इस टाइम पे आप इसको निकाल सकते हैं, लेकिन मुझे थोड़ा सा इसको गोल्डन कलर देना है तो इसके लिए थोड़ी देर मैं इसे और पकाऊंगी।
अभी मैंने गैस का फ्लेम लो टू मीडियम पे कर लिया है क्योंकि नहीं तो हमारा मावा जल जाएगा और फिर इसका टेस्ट भी ख़राब हो सकता है, इसलिए आप लो टू मीडियम फ्लेम पे पकाएँ अभी। दो तीन मिनट के बाद ही इसका अच्छा सा कलर आ जाएगा। चलाने का आपको लगातार ध्यान रखना है और आप देख सकते हैं कि कितना बढ़िया इसका अभी से ही कलर आना शुरू हो गया है। आप चाहें तो यहाँ पे एक दो चम्मच घी की भी डाल सकते हैं, इससे जो हमारा मावा है वो बहुत अच्छे से भुन जाएगा और ज़्यादा लंबे टाइम तक ये सुरक्षित रहेगा। तो आप घी में भी इसे भून सकते हैं। और तीन चार मिनट के बाद देखिए कलर कितना चेंज हो गया है मावा का। बिल्कुल आ गया ना जैसा पेड़े का कलर होता है उसी तरह का। अभी हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे क्योंकि हमारा पेड़े का मिक्स बिल्कुल बनके तैयार हो गया है। बहुत सुंदर इसका कलर आ गया। अगर आप और भी ज़्यादा ब्राउन कलर चाहते हैं तो थोड़ी देर और पका सकते हैं। गैस का फ्लेम बंद करने के बाद भी थोड़ी देर हम इसे इसी तरह से चलाते रहेंगे। इससे ये और अच्छा सा कलर भी ले लेगा और चिपकेगा भी नहीं नीचे। बहुत ही सुंदर कलर है देखिए, और खुशबू तो क्या ज़बरदस्त आ रही है इसमें से। और हमने लगातार चलाया, इसमें मेहनत की तो देखिए ये कहीं पे चिपका भी नहीं है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे और थोड़ी देर के लिए इसको ठंडा होने देंगे। आप इस तरह से इसे चम्मच से फैला दें जिससे ये जल्दी से ठंडा हो जाए। आप पंखे के नीचे भी इसे रख सकते हैं, लेकिन ठंडा होने के बाद ही आप इसको पेड़े का सेप दें। हल्का जब ये गुनगुना सा रह जाएगा तब हम इसके पेड़े बनाना शुरू करेंगे। मिक्स हमारा ठंडा हो गया है, अब इसे हम छू सकते हैं, इतना ये ठंडा हो गया। तो अब हाथों को थोड़ा सा चिकना करेंगे और इसमें से थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेके इसको पेड़े का आकार देंगे। पेड़ा आप किसी भी आकार में बना सकते हैं, गोल बना सकते हैं या फिर आपको कोई और शेप पसंद है तो उसमें भी बनाया जा सकता है। इस तरह से इसको दोनों हाथों के बीच में, हथेलियों के बीच में डाल के चिकना कर लेंगे और फिर इस तरह से थोड़ा सा इसे दबा देंगे। देखिए कितना सुंदर पेड़ा बन गया। इसी तरह से हमें सारे पेड़े बना के रख लेने हैं।
बहुत आसानी से बन जाते हैं, ये बिल्कुल नहीं चिपकेंगे, लेकिन आपको थोड़ा ठंडा होने के बाद ही इस पर काम करना है। गरम गरम तो ये हाथ भी जलाएगा और चिपकेगा भी। आप चम्मच से भी थोड़ा थोड़ा पोर्शन ले सकते हैं ताकि आपके सारे पेड़े इक्वल साइज़ के बने, एक जैसे बने, देखने में भी अच्छे लगें। सभी पेड़े मैंने देखिए बना के तैयार कर लिए हैं, बहुत ही सुंदर पेड़े बने हैं। अब इस पर हम थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे इसको। पहले मैं इस पर थोड़ी सी खांड लगाऊंगी, जैसे बिल्कुल मार्केट में लगती है ना उसी तरीके से। एक से डेढ़ चम्मच आप किसी कटोरी में डाल के इस तरह से एक बार इसको ऊपर नीचे से लपेट दें। बहुत आसानी से चिपक जाती है अभी, क्योंकि ये थोड़ा सा गर्म है तो आसानी से ये चिपक जाएगी। आपको जैसे रखना है, प्लेन रखना चाहते हैं या ऊपर से थोड़ी सी बूरा या खांड डालना चाहते हैं, वो आपकी मर्ज़ी है। और इस तरह से पिस्ता लगा के इसको गार्निश करेंगे। आप चाहें तो एक एक धागा केसर का भी इस पर लगा सकते हैं, इससे देखने में ये और भी सुंदर लगेंगे। इस तरह से खांड या बूरा लगाने के बाद तो इनका टेस्ट बिल्कुल ऐसा आता है, इतना ज़बरदस्त वाला, बहुत ही बढ़िया। और अब ये जैसे जैसे ठंडे होते जाएंगे, एकदम खस्ता होते जाएंगे, हलवाई के जैसे होते हैं उसी तरह से आराम से ये टूटेंगे ना, ये बिल्कुल चुई बने हैं, बहुत ही बढ़िया पेड़े बन के तैयार हुए हैं। जितने ये देखने में सुंदर लग रहे हैं, उस खाने में तो उससे कहीं ज़्यादा टेस्टी हैं। तो एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आप सबको ज़रूर पसंद आएगी। एक पेड़ा देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ कितना बढ़िया बना हुआ है ये। मेल्ट इन माउथ पेड़ा हमारा बनके तैयार हुआ है। एक बार आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, अपने फीडबैक मेरे साथ कमेंट बॉक्स में शेयर करें। बहुत जल्द मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय।